हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? I think सभी बहुत अच्छे होंगे। और आज की वीडियो बड़ी सीरियस होने वाली है और ये मुद्दा आप सभी विद्यार्थियों का है। और आज मुझे और उन सभी विद्यार्थियों को बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है। और इस वीडियो को प्यारे बच्चों बहुत से स्टूडेंट्स तक पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो एक ऐसा मैटर शायद सब बिल्कुल शांत हो चुका है, सब सोए हुए हैं। और जो विद्यार्थी जिन्होंने lab assistant 2022 का पेपर दिया था, आज उनकी विडंबना कोई भी नहीं सुन रहा है। तो मैं आप सभी को बताना चाहूँ कि आप सभी को पता है कि जैसा कि अधीनस्थ बोर्ड ने पेपर लिए हुए आज उसको छः दो आठ मंथ के लगभग हो गए, मतलब जून में पेपर हुआ था और आज जून 2022 में पेपर हुआ था और आज आपका फरवरी स्टार्ट हो गया है 2023, बट अभी तक इन्होंने फाइनल रिजल्ट को लेकर बहुत स्लो प्रोसेस कर रहे हैं। तो इसके लिए जैसे बेरोजगार संघ के अध्यक्ष उपेन यादव जी और उसके अलावा हमारे काफ़ी स्टूडेंट जो lab assistant में सिलेक्ट हुए थे और भी काफ़ी विद्यार्थी हैं जिन सभी ने एक प्रयास कर रहे हैं फाइनल रिजल्ट को लेकर कि आपका रिजल्ट विद इन वन वीक के अंदर आ जाए। इसके लिए मुझे हर एक विद्यार्थी का सपोर्ट चाहिए होगा। क्या है भाई, मैं आपको सारी चीज बता दूं। 6 फरवरी को देखो इन्होंने ट्वीट भी किया था कि यदि रिजल्ट आपका 5 फरवरी तक नहीं आता है, सॉरी 3 फरवरी तक नहीं आता है, तो 6 फरवरी को सारे कर्मचारी चयन बोर्ड पर पूछना है। और आप सभी को साढ़े दस बजे, सुबह साढ़े दस बजे 6 फरवरी को, भाई आप है ना घरों में बैठे रहोगे तो कभी रिजल्ट नहीं आएगा। आप बार बार कॉल करते रहते हो, मैसेज करते रहो, सर रिजल्ट के लिए कुछ करो। अब सारे मिलकर आप लोगों के लिए प्रयत्न कर रहे हैं कि आपका रिजल्ट विद इन वन वीक आ जाए, क्योंकि आप सभी को पता है कि फिर अगले मंथ के अंदर रीट का एग्जाम है भाई आपके, तो रीट वगैरह का एग्जाम है, तो उसके लिए कर्मचारी चयन बोर्ड सारी तैयारियों में जुट जाएगा, क्योंकि काफी ज्यादा पेपर लीक हुए थे सेकंड ग्रेड के, तो इसलिए रीट के अंदर ये मामला देखने को ना मिले, तो इसलिए आपके लिए फिर वो जो मैटर है ये ठंडे बस्ते में चला जाएगा और फिर रिजल्ट आपका मार्च के बाद ही जारी होगा। तो इससे पहले हम थोड़ा सा प्रेशराइज कर कर हम अपना रिजल्ट जल्दी जारी करवा सकते हैं। अगर रिजल्ट जल्दी जारी हो जाता है तो फरवरी के अंदर ये भी आपका विद इन वन वीक अगर रिजल्ट जारी हो जाता है तो प्यारे बच्चों आपकी वैकेंसी भी 100% आ जाएगी। नहीं तो इसे के लिए मैं बताना चाह रहा हूं, पहले तो मैं आपको सुना देता हूं कि उन्होंने क्या।
सहायक भर्ती के जो अभ्यर्थी है लगातार परेशान भी हो रहे हैं, मुझे भी कॉल में मैसेज कर रहे हैं कि हमारा परिणाम कब जारी होगा। मैं आप सबसे पुनः एक बार कह रहा हूँ, छह फरवरी को सुबह ग्यारह बजे कर्मचारी चयन बोर्ड अधिक से अधिक संख्या में सभी अभ्यर्थियों को पहुंचना है। जो कॉल और मैसेज कर रहे हैं वो भी आप एक दिन घर से निकल कर आ जाओगे बड़ी संख्या में और उसका परिणाम आपको मिल जाएगा, आपका परिणाम जारी हो जाएगा, तो परिणाम जारी हो जाएगा तो जल्द ज्वाइनिंग भी हो जाएगी। आप घर बैठे इतना, घर बैठे इतने कॉल और मैसेज करते हो, अरे अपने भविष्य के लिए तो निकल जाओ एक दिन के लिए, क्योंकि आपको पता है अभी चार पांच सीईटी में बिजी है, मान लो छह से फ्री हो जाएंगे और अपना प्रेशर रहा, दबाव रहा तो जल्द आपका परिणाम जारी हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको पता है कि पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस और एक मार्च को तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती अड़तालीस हजार पदों पर होगी, तो बीस तारीख से ये बिजी हो जाएंगे, प्रेशर बहुत रहेगा, बहुत बड़ी भर्ती परीक्षा है, पेपर लीक की सावधानियों के लिए, सतर्कता के लिए पूरा कर्मचारी चयन बोर्ड बिजी हो जाएगा। तो इसलिए अब आपके तारीख, आपके पास छह तारीख का दिन बड़ा महत्वपूर्ण है। ये ऑडियो प्रत्येक जो प्रयोगशाला सहायक भर्ती के जो अभ्यर्थी उन तक पहुंचा दीजिए, अधिक से अधिक संख्या में आप पहुंचे। छह तारीख को सुबह ग्यारह बजे, छह फरवरी को कर्मचारी चयन बोर्ड दुर्गापुरा। और मैं विश्वास दिला रहा हूँ, आप अधिक से अधिक संख्या में आओगे तो आपको परिणाम भी जल्द देखने को मिलेगा। धन्यवाद।
प्यारे बच्चों आपने सुन लिया होगा, देखो जिसने 2022 का पेपर दिया या नहीं दिया, मतलब कोशिश करनी है कि 6 फरवरी को मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कर्मचारी चयन बोर्ड पर पूछे। भाई, अ, अ, जो दुर्गापुरा के अंदर ऑफिस है, इन्होंने 11 बजे का टाइम दिया है, बट अपन कोशिश करेंगे 10 बजे तक अपन पहुंच जाएं, 10:30 बजे तक, क्योंकि बेटा ये एक स्टूडेंट के हक की लड़ाई नहीं है, ये उन सभी विद्यार्थियों की लड़ाई है जिन्होंने पेपर तो दिया। आने वाले समय में अगर हम अपन इस बार अच्छे से प्रयास कर लेंगे तो 2023 का पेपर टाइम पर होगा और जो 2023 की डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन सहित तो रिजल्ट भी टाइम पर आ जाएगा। ठीक है, तो आप सभी विद्यार्थियों को ज्यादा से ज्यादा पहुंचने की कोशिश करनी है। किसी को कोई डाउट होता है, कोई भी बात करनी है रिजल्ट को लेकर, और कोई हेल्पलाइन नंबर किसी से बात नहीं हो रही कि सर कैसे क्या सिस्टम है, कहाँ आना है, तो हेल्पलाइन नंबर मैं आप लोगों के सामने लिख रहा हूं, ये मेरे नंबर हैं, इस पे आप व्हाट्सअप ऑडियो कॉल कर लेना। नॉर्मल कॉल करोगे तो टेक्निकल टीम उठाएगी। तो सारे विद्यार्थी जितने भी मेरे बच्चे हैं जो जयपुर से हैं, कम से कम आप तो पूछो। उस दिन मैं भी आ रहा हूं सुबह 10 बजे आपके सामने, वहां पर मैं भी अवेलेबल हो जाऊंगा। और बहुत से स्टूडेंट्स भी आ रही हैं सिर्फ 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 आप लोगों के लिए। देखो बहुत से लोग क्या है कि कोर्स बेचने के लिए आते हैं, लेकिन कभी स्टूडेंट्स को सपोर्ट नहीं करते एक परसेंटेज भी। ठीक है, तो मेरे साथीगण भी अगर कोई देख रहे हैं तो प्लीज वीडियो बनाइए। और 6 फरवरी बोले तो कल मंडे को सुबह 10 बजे ज्यादा से ज्यादा बच्चे पूछने की कोशिश कीजिएगा, ताकि इन बच्चों को न्याय मिले, इनका रिजल्ट आए जल्दी से। 6 फरवरी को अगर आपका रिजल्ट, 6 फरवरी को हम अपनी पूरी कोशिश करके अपनी मांग रखते हैं तो आपका रिजल्ट विद इन 1 वीक के अंदर देखने को मिलेगा। काफी ज्यादा लेट हो गया है, जनवरी लास्ट वीक में आने की संभावना थी, आज फरवरी फर्स्ट वीक में चला गया।
तो क्योंकि चार पांच फरवरी को आज सीईटी का पेपर बोले तो सीईटी का पेपर है पांच फरवरी को, और कल भी सीईटी, सीईटी का पेपर नहीं होगा, मतलब ग्यारह फरवरी को पेपर, तो इससे पहले आपको टाइम मिल रहा है। तो प्लीज सारे स्टूडेंट्स इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंचाने। देखो आप किसी को स्टेटस लगाओ ना लगाओ, बट इस चीज के लिए तो यार मांग उठा लो, ठीक है। तो कोशिश करना छह फरवरी को हर एक विद्यार्थी पूछने की कोशिश करे, ताकि 2023 की वैकेंसी का नोटिफिकेशन हमें जल्द ही देखने को मिले। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद साथियों।